चलो एक ये कॉन्सेप्ट है, ये भी इंपॉर्टेंट है आपके लिए, ठीक है। बस ये लास्ट इंपॉर्टेंट है जो कि पेपर में आता है और ये बहुत सिंपल है। टाइप्स ऑफ ऑडिट report बोल लो या फिर बोल लो टाइप्स ऑफ ऑडिट ओपिनियन। हमने फर्स्ट क्लास में पढ़ा था ना कि ऑडिटर होता क्या है, सॉरी Auditing होता क्या है, उसमें पढ़ा था हमने अपॉइंटमेंट, ओपिनियन देता है ऑडिटर। ऑडिटर हमेशा ओपिनियन ही तो देता है ना दोस्त, समझ रहे हो? ये ज़्यादा जल्दी जा रहा है आज का सेशन। अगर क्वेश्चन ऐसा आ जाए टाइप्स ऑफ ऑडिटर्स रिपोर्ट्स या क्वेश्चन आ जाए टाइप्स ऑफ ऑडिटर्स ओपिनियन, तो आपको ये लिखना है, ठीक है। <coughs> अब ये सर होता क्या है, देखो जो ओपिनियन ऑडिटर देगा नेगेटिव या पॉजिटिव, ये या तो वो ये बोलेगा कि हाँ भाई सब कुछ सही चल रहा है, या ये बोलेगा कि चीज़ खराब चल रही है, या तो ये बोलेगा कि बिल्कुल ही खराब चल रही है। अपनी ओपिनियन वो यही तो देगा। <coughs> तो ओपिनियन जितनी जैसी देगा वैसे तो report बनाएगा। तो क्वेश्चन में चाहे report आ जाए चाहे ओपिनियन आ जाए, आपको यही लिखना है। बस report की जगह आपको वर्ड डाल देना ओपिनियन, ठीक है। ध्यान रखना, क्वेश्चन चाहे report का भी आ सकता है, क्वेश्चन ओपिनियन का भी आ सकता है, ये चीज़ ध्यान रखना। अब आपके कोर्स में देखो दिखा हुआ है clean, unqualified and qualified. Actual में होता क्या है मैं आपको बता देता हूँ। मैं यहाँ पे ओपिनियन लेके चल रहा हूँ, ठीक है। टाइप्स, ये चीज़ ध्यान से देखना, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, ठीक है। <clears throat> Opinion होती हैं दो प्रकार के। पहले एक होता है अनक्वालिफाइड ओपिनियन, एक होता है आपका मॉडिफाइड ओपिनियन। सर ये तो हमारी बुक में दे ही नहीं रखा है, आप कहाँ से पढ़ा रहे हो? मैं जहाँ से ही पढ़ा रहा हूँ उसको छोड़ो आप, आपको नॉलेज देना का काम मेरा है और मैं बताऊंगा भी कि आपको इसमें से पढ़ना कितना है, टेंशन ना लो, ठीक है। ये दो तरह की ओपिनियन होती हैं। अब मॉडिफाइड ओपिनियन में भी तीन ओपिनियन होती हैं, समझो कौन कौन सी तीन होती हैं। एक होती है क्वालिफाइड, एक होती है एडवर्स, एक होती है क्या होती है, हम्म, हाँ डिस्क्लेमर, ठीक है। अब इसके नीचे आप ओपिनियन कर दो ऐसे, ठीक है। एक्चुअल में ओपिनियन या फिर report ऐसे ये वाली होती हैं, इतनी टाइप की रिपोर्ट्स होती हैं आपकी। <coughs> सर हमारे कोर्स में तो यही दे रखा है अनक्वालिफाइड और क्वालिफाइड ओपिनियन। हाँ दोस्तों, ये आपके कोर्स में नहीं है, ठीक है, ये आपके कोर्स में नहीं है, आपके कोर्स में सिर्फ ये है और ये है। बट ये सिर्फ मैंने आपको नॉलेज के लिए बता दिया, मैं जल्दी जल्दी इसको समझा देता हूँ। बहुत सिंपल चीज़ है, बहुत सिंपल चीज़ है, लेकिन छोटे मोटे लोगों को समझ में दिक्कत आती है, खासकर वो जिनको अंग्रेजी उतनी अच्छे से नहीं आती। मेरे साथ भी हुआ था यार, जब मैं सीए में इंटर में था ना, तो मुझे भी स्टार्टिंग में समझने में बड़ी दिक्कत आई थी, क्योंकि हम भी सरकारी स्कूल के ही हैं एट the end. But, uh, धीरे धीरे हमने इम्प्रूव किया है सीए में। तो उससे पहले मुझे भी ये दिक्कतें आई थी स्टार्टिंग स्टार्टिंग में समझने में। देखो क्या लिखा है, अनक्वालिफाइड ओपिनियन। अब अनक्वालिफाइड ओपिनियन या फिर क्लीन ओपिनियन एक ही बात है। इसमें क्या होता है ना, इसमें दोस्त हंड्रेड परसेंट चीज़ें सही होती हैं। मतलब जब आपको लगता है कि बुक्स ऑफ अकाउंट सब कुछ सही बने हैं, सब कुछ ठीक बने हैं, तो आप अनक्वालिफाइड ओपिनियन दोगे। <coughs> अब सर ये तो अनक्वालिफाइड क्या वर्ड है, इसका मतलब तो क्वालिफाई होना चाहिए। जैसे आप कोई एंट्रेंस क्वालिफाई कर जाते हो तो वर्ड से नहीं सोचना, यहाँ पे वर्ड का मतलब अलग है। क्वालिफाई का मतलब ये होता है कि सब कुछ तो ठीक है, लेकिन किसी चीज़ में क्वालिफिकेशन है, यानी इसमें कुछ गड़बड़ी है। समझ रहे हो वर्ड का मीनिंग? वो वाला वर्ड का मीनिंग मत लेना, कुछ कोई चीज़ क्वालिफाई कर लिया आपने, चार सौ मीटर की रेस क्वालिफाई कर दी, और क्रिकेट में चलता है ना, क्वार्टर फाइनल क्वालिफाई कर दिया, फाइनल क्वालिफाई कर दिया, ठीक है, सेमीफाइनल क्वार्टर क्वालिफाई कर दिया, वो वाला क्वालिफाई नहीं है यहाँ पे। क्वालिफाई का मतलब यहाँ पे है सब्जेक्ट टू सम मैटर। अगर मैं इसको आपको लिटरल मीनिंग बताऊं दोस्त, इसका मतलब होता है, अगेन फिर यहाँ पे आपको अंग्रेजी में दिक्कत आ सकती है।
मतलब किसी एक या दो चार मैटर्स को छोड़ के बाकी सब चीज़ें सही हैं तब होती है, उसे बोलते हैं क्वालिफाइड। और अगर सब कुछ सही है तो बोलते हैं हम अनक्वालिफाइड, यानी कुछ भी क्वालिफिकेशन नहीं है, कुछ भी दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो जब सब कुछ ठीक होता है, सारे accounts applicable financial reporting framework के अकॉर्डिंग बनाए जाते हैं। कंपनी है तो कंपनी एक्ट के अकॉर्डिंग सारी किताबें बनाई जा रही हैं, बुक्स बनाई जा रही हैं, और उसमें कोई गलतियाँ नहीं हैं तो आप देते हो ये वाली रिपोर्ट। और अगर कुछ गलतियाँ हैं छोटी मोटी, बाकी सब ठीक है, लेकिन मान लो सेल्स में ना दो बिल ऐसे हैं जो गड़बड़ है, तो आप क्या दोगे, क्वालिफाई दोगे। और क्वालिफाई देते टाइम पता क्या करोगे आप, वहाँ पे ना दो, एक दो पॉइंट मेंशन कर दोगे कि हाँ भाई सेल्स में ना बिल, बिल नंबर में, बिल नंबर चालीस में ना कुछ गड़बड़ी है, ठीक है। और मान लोगे हमने ना लोन ले रखा है, लोन ले रखा है लिमिट से ज़्यादा, कंपनी ने लिमिट से ज़्यादा लोन ले रखा है, ठीक है, मोर देन लिमिट। क्वालिफाइड क्या कहता है, सब कुछ ठीक है बस इन चीज़ों में गड़बड़ है। और ये क्या होता है कि सब कुछ ही ठीक है, किसी चीज़ में गड़बड़ नहीं है, ठीक है। लेकिन आपको क्या समझ के रखना है कि ये होता है सब कुछ ठीक है, ये क्वालिफाइड होता है कि कुछ कुछ गड़बड़ियाँ हैं। आपको सिर्फ नॉलेज के लिए समझा देता हूँ, एडवर्स और डिस्क्लेमर क्या होता है। एडवर्स वो ओपिनियन होती है या फिर वो रिपोर्ट होती है जब आपको लगता है कि बहुत बढ़िया गलतियाँ हैं, बहुत बड़ी बड़ी गलतियाँ हैं, कंपनी की किताबें खराब बनी हुई हैं, ठीक है, उसमें बहुत बड़ी बड़ी गलतियाँ हैं, उसने लॉ के लॉ को फॉलो ही नहीं करा, कंपनी एक्ट को फॉलो ही नहीं करा, आरबीआई को फॉलो नहीं करा, फॉरेन एक्सचेंज को फॉलो नहीं करा <coughs> और इनकम टैक्स के कुछ टैक्स ढंग से नहीं भरा, फॉलो ही नहीं करा। सबको जब ज़्यादा चीज़ें गलत होती हैं, पूरा ही गलत होता है मोटा मोटा, तब आप देते हो एडवर्स ओपिनियन। डिस्क्लेमर ओपिनियन वो ओपिनियन होता है दोस्त, या फिर डिस्क्लेमर report वो report होती है <coughs> जब आपको लगता है कि यार ये ना मुझे काम नहीं करने दे रहा, तो मैं सबसे मतलब मेरी कंपनी, ऑडिटर कहता है कि ये कंपनी मुझे काम ही नहीं करने दे रही, मैंने उससे बुक्स मांगे, इसने ना मुझे बुक्स दी, मैंने कहा मुझे फैक्ट्री ले चलो, मुझे एसेट देखने हैं, उसने मुझे फैक्ट्री नहीं ले जाने दिया, मैंने कहा मेरे को स्टॉक चेक करना है, उसने मुझे स्टॉक नहीं चेक करने दिया कंपनी ने, तो मैं बोलूँगा कि मैं तो ओपिनियन दे ही नहीं पा रहा ना। तो जब मैं अपनी ओपिनियन दे ही नहीं पाता because of few reasons, तब देते हैं हम डिस्क्लेमर, और हम बोलते हैं कि मैं ऑडिट कर ही नहीं रहा। इसमें क्या होता है, डिस्क्लेमर ओपिनियन में ये ऑडिट करने से ही मना कर देता है, ठीक है। ये आपके लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, आपके लिए सिर्फ ये दोनों चीज़ें इंपॉर्टेंट है, जस्ट फॉर नॉलेज मैंने समझा दिया। अब अगर पढ़ लेते हैं, क्लीन ओपिनियन या फिर unqualified report, audit report when auditor is completely satisfied. देखो कंप्लीटली सेटिस्फाई कि भाई कुछ भी ऑब्जेक्शन नहीं है बुक्स में, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। क्वालिफाइड में क्या लिखा है, where auditor is not satisfy, ठीक है, not satisfied with any of information, किसी किसी इंफॉर्मेशन में हो सकता है एक या दो इंफॉर्मेशन या फिर एक्सप्लेनेशन में सेटिस्फाई नहीं था। मान लो इसी में जो हमने एग्जांपल पढ़ा था ना, कहाँ गया ये देखो, मान लो हमने इसमें सेटिस्फाई नहीं था कि सेल्स का ना चालीस नंबर वाला बिल गलत बना है, भाई दो करोड़ का बिल बना दिया, इसमें गलती है, मुझे तो गलती लग रही है, पार्टी का नाम सही नहीं डाला, पार्टी का जीएसटी नंबर गलत <laughs> डाला हुआ है, फेक बिल काटा है, लोन भाई बंदे ने लिमिट से ऊपर ले लिया। कंपनी एक्ट में लिमिट होती है लोन लेने की भी, ये कंपनी इतने लिमिट से ऊपर लोन नहीं ले सकती, मैं जब एग्जांपल दे रहा हूँ। तो कम, ये क्या बोलेगा कि पूरी तरह सेटिस्फाई नहीं है, ठीक है, कुछ इन्फॉर्मेशन में उसे लग रहा है वहाँ गड़बड़ियाँ हैं तो वो चीज़ें वो लिख देगा, ठीक है, और उसे क्वालिफाई report बोलेगा, यानी कुछ क्वालिफिकेशन है, यानी कुछ ऐसे नेगेटिव पॉइंट है जिसकी वजह से ये क्वालिफिकेशन वाली report दे रहा है। बस इतना डिफरेंस है दोनों में, ठीक है।